Hello everyone, welcome to Odisha traders, a chart master group. तो थर्सडे यानी जो मोस्ट एक्साइटिंग डे होता है, इसको हम बोलते हैं एक्सपायरी डे। तो एक्सपायरी डे का ट्रेडिंग कैसे रहेगा इसके बारे में डिस्कशन करेंगे और मार्केट में किस टाइप का मूव आ सकता है इसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे Nifty and bank Nifty में कल हम जैसे बात किए थे, अच्छा खासा मूव देखने को मिला था और आप लोगों का भी हीरो जीरो कल काल भी हम दे दिए थे, ऑलरेडी हम हीरो जीरो कल दे दिए हैं। तो अगर आप देखेंगे निफ्टी में लगभग यहाँ पे दो सौ ढाई सौ पॉइंट का मूव हुआ from the low on bank Nifty में अगर आप देखेंगे थर्टीन हंड्रेड पॉइंट का मूव देखने को मिला है। तो इसके हिसाब से थर्सडे का जो मूव होगा, मुझे नहीं लग रहा कि यहाँ पे और एक बड़ा ट्रेंडिंग मार्केट हो सकता है। तो पहले आप मान के चलिए कि आज सेलर्स डे भी हो सकता है, मतलब मार्केट एक रेंज बाउंड मूव कर सकता है, क्योंकि मार्केट अभी क्या है, ये ब्रेकआउट भी नहीं किया है और ब्रेकडाउन भी नहीं हुआ है, ठीक है। तो सबसे बड़ा चीज़ क्या है, market sustain above eighteen thousand level, ये एक पॉजिटिव चीज़ है मार्केट के लिए। तो अभी अगर आप देखेंगे S G X Nifty Thursday का मॉर्निंग में, तो एस जी एक्स निफ्टी का जो कंडीशन है एटीन थाउजेंड सिक्स के ऊपर ट्रेड कर, मतलब ये जो लेवल है आप देख सकते हैं इसी लेवल के ऊपर ट्रेड किया है, ठीक है। तो आज के लिए हम ट्रेडिंग कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे एटीन थाउजेंड का जो लेवल है ये एक अच्छा खासा सपोर्ट जैसा काम कर सकता है। इसी लेवल के ऊपर अगर आपको एक बुलिश कैंडल फॉर्मेशन होते हुए दिखेगा तो आप पहले यहाँ पे आपका जो टारगेट रहेगा वो रहेगा एटीन थाउजेंड नाइन्टी थ्री, मतलब एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल तक मार्केट जा सकता है, इसी लेवल से यहाँ तक, ठीक है। तो इसके बाद अगर मार्केट में बुलिश मूवमेंट हो सकता है तो कहाँ तक हमें मूव देखने को मिलेगा, हम सिंपल से यहाँ पे ज़्यादा एनालिसिस नहीं करेंगे, फिबोनाची रिटेस्ट लगा देंगे तो देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे अगर फिबोनाची लगा के देखेंगे हम तो इस टाइप का मूव देखने को मिल सकता है। तो हमारा नेक्स्ट टारगेट जो होगा एक बड़ा धमाका वाला टारगेट हो सकता है। अगर मार्केट ये जो एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल है इसको अगर सस्टेन कर लेता है तो आगे हमें एटीन थाउजेंड टू सेवेंटी का लेवल डायरेक्ट देखने को मिल सकता है, मतलब बहुत ही बड़ा मूव हो सकता है, प्रोवाइडेड एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड का लेवल सस्टेन होना चाहिए, ठीक है। तो इन the same way अगर मार्केट एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड जो लेवल है यहाँ से अगर मार्केट डाउन आता है तो इस केसेस में क्या होता है, यहाँ पे अगर रिजेक्शन होता है तो हमें डाउन साइड का टारगेट भी देखने को मिल सकता है। मतलब एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड अभी एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जैसा काम कर रहा है, मार्केट यहाँ तक जाएगा और यहाँ से अगर बेरिश कैंडल फॉर्मेशन होता है तो इस केसेस में हमें एक अच्छा खासा डाउनफॉल भी देखने को मिल सकता है, चांसेस भी ज़्यादा है। आप ये वाला याद रखिए, यहाँ पे आप हीरो जीरो कॉल्स हम दे सकते हैं आपको, ठीक है, पी साइड में। अगर ये जो लेवल है eighteen thousand one hundred level, इसको अगर मार्केट रिस्पेक्ट देता है, मतलब यहाँ से अगर रेजिस्टेंस बनता है तो हीरो जीरो कॉल बन सकता है।
अदरवाइज क्या होगा, मुझे नहीं लग रहा है कि आज इतना अच्छा हीरो जीरो कॉल्स मिलेगा, ठीक है। और एक चीज़ क्या है देखिए, यहाँ पे अगर मार्केट जो एटीन थाउजेंड थ्री है, एटीन थाउजेंड का लेवल, इसको अगर मार्केट सस्टेन नहीं कर पाएगा तो इसके केस में मार्केट क्या होगा, यहाँ पे भी डाउनफॉल हो सकता है और टारगेट जो रहेगा डाउन साइड का सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, इसके बाद seventeen thousand eight hundred three. तो मार्केट के कंडीशन के हिसाब से हम ट्रेड करेंगे। तो ये जो चार लेवल है आप इसको अच्छे से मार्क करके रखिए और ड्रॉ करके रखिए, तो आपको जाके आगे जाके जब भी मैं आपको लेवल्स प्रोवाइड करूंगा, जब भी मैं आपको कॉल्स प्रोवाइड करूंगा, आपका काम आ सकता है, ठीक है। तो in the same way bank Nifty का भी देख लेते हैं। तो बैंक निफ्टी का कंडीशन क्या है, जैसे हम बात किए थे यहाँ पे, तो फिलहाल का केसेस में बैंक निफ्टी में ये हम देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अभी और एक लेवल are कर देंगे, कल का जो हाई बना था इसको आर कर लेते हैं। तो मार्केट क्या किया, यहाँ पे एक मार्केट अच्छा खासा रिस्पेक्ट दिया ये लेवल को। तो मार्केट अगर forty thousand forty one thousand six twenty और सिक्स थर्टी के लेवल जो है इसके ऊपर अगर मार्केट सस्टेन करेगा तो हमें यहाँ पे immediately forty one thousand nine fifty का लेवल देखने को मिलेगा। बहुत ही फास्ट मूव हो सकता है, ठीक है, बैंक निफ्टी में। तो अगर ये लेवल से मार्केट को रिजेक्शन मिलता है तो पहला जो मार्केट का टारगेट जो रहेगा वो रहेगा forty one thousand two hundred eighty eight, मतलब forty one thousand three hundred. तो forty one thousand two eighty का जो लेवल है इसका नीचे अगर मार्केट आता है आपको यहाँ पे पी साइड के लिए जाना है, ठीक है, forty one thousand two hundred eighty, ठीक है। इस ये लेवल का नीचे जो है, ये जो लेवल है इसी लेवल का अगर मार्केट नीचे आ जाता है तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छा खासा शार्प फॉल देखने को मिल सकता है। इसका जो टारगेट रहेगा forty one forty thousand nine hundred then forty thousand six fifty, ठीक है। ये जैसे मार्केट ऑफ गया था ऐसे भी डाउन आ सकता है, इसमें कुछ बड़ा बात नहीं है, ठीक है। तो मार्केट यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेट होगा। ये जो रेंज है forty one thousand three hundred to five hundred, इसी रेंज में थोड़ा कंसोलिडेशन के बाद मार्केट अगर ये लेवल को ब्रेक डाउन करेगा तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा फॉल्स देखने को मिल सकता है। यहाँ पे क्या हुआ है देखिए, इस टाइप का एक अप साइड मूव देखने को मिला है, फिर मार्केट यहाँ पे गया है, फिर यहाँ पे गया है, फिर यहाँ पे गया है। तो मार्केट क्या कर सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा ऊपर जाएगा और ऐसे करके फिर ब्रेकडाउन दे सकता है। तो ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न जैसा बना है पंद्रह मिनट के कैंडल में, ठीक है। तो अगर ये हेड एंड शोल्डर टाइप का पैटर्न जो है ये अगर सक्सेसफुल हो जाता है, आपको एक शार्प डाउन साइड मूव भी देखने को मिल सकता है, जिसमें कि हमारा हीरो जीरो कॉल्स बन सकता है आज के लिए। तो ऑलरेडी हमारा कल का हीरो जीरो कॉल्स बन चुका है, आपको आप तो देखे होंगे। तो इन the same way यहाँ पे भी आपको हीरो जीरो कॉल आज के लिए मिल सकता है। तो ये था निफ्टी बैंक निफ्टी का सिंपल एनालिसिस। ये फाइव मिनट का वीडियो आप जरूर देखिए ताकि आप आपको ट्रेड सेटअप भी याद रहेगा और आप खुद का ट्रेड भी खुद कर सकते हो। तो thank you thank you for watching our video.